आप सोच सकते उस वक्त बेटे को आलम बनाने के लिए वाल्दा खर्चा करती है 30,000 दिनार 2,000,000 पाउंज 15,000,000 रुपिय आज कुन सा मुसल्मान अपने बेटे को आलम बनाने के लिए 15,000,000 रुपिया खर्चा करने को तयार है वो इनने प्रवावित होए चोर और ना तो तो ते उनना ने चोरी शाट थी बड़ी कमाल दी गालाइब वावजूद उनके हां की रोश्ण नहीं आती उसके बाद इमाम बुखारे मतुलालाई की वालदा रोज लगातार अपने रब अपने खालिक अल्ला सुमाना हो तालाई से दुआ करती है के मेरी बेटी की रोश्णी लोटा दे उसके बाद के अफसों बाद नवी वीडियो ये जाकर नाइक जी दी इस वीडियो वेच उनना ने आलमा इकबाल ते अप्दुल क्वादिर जिलानी जी दे बारे दस्याय और कौन सी हना उनना बारे इंफोमेशन देती है सानु भी नहीं पता है कौन सी उनना दे मूह सुनने है और इस्ट्री बारे वीडियो गार देए स्टार्ट तो जब अलामा इकबाल पाईदा हुए अल्लामा इकबाल की वालदा ने अपने चाती का दूद अपना दूद अपने बेटों को नहीं पिलाया वो चाती थी के मेरे बेटे के जिसम में एक वूंद भी हराम कमाई नहीं जाए कि उनने पिता जड़ी हो व्याज वगएरा सूद दी वो कर दे सी थे ओ मलब इन्ने कटर सी के मेरे बच्चे तक हराम दी कमाईना पूंचे तल्लामा इबार के वालदा ने क्या किया अपने जेवराद बेचे जो फुद के थे अलमदुर हलारा कमाई के थे जेवराद को बेचके एक बखरी खरीदी और उस बखरी के दूद से परवरिश के आलमे अगबार की और अल्ला ने फिर उनके शोर को हदाय दी और वो भी सीधे रस्ते पे आ गए और फिर अल्ला्या य अशा श्क्स souff Dash श्क्न आइए ऐसी तक ही मिसाले और एक मिसाले वाल्दा की शेका अब्दुलकादिर जिलानी जी रह्मतुलाला है शेका अब्दुलकादिर जिलानी रह्मतुलाला है अलहम्दुलल्ला तौहीब पे थे और उन्हों ने इस शेहर flanzenस्तान में इसलम का दीन पहलाया उनका बड़ा हात है और वो तोहीद पे थे इसलाम का सई पेगाम गेरों तक पुचाया और उनकी वालदा ने शेख अब्दुर्कादे जिलान अहमद अलाले को सिखाया था कि बेटा तू हमेशा सच बोलना कभी जुट मत बोलना चाहे तेरा नुकसानो चाहे तेरी जान जाए एक वक्त जब शेख अब्दुर्कादे जिलान हमद अलाले जब एक सफर कर रहे थे तो उनकी वालदा ने कुछ अश्रफियां उनके कपड़े में सी दी ताके वो गुम न जाए ताके कोई उने चोरी न करे कुछ पैसानी मिलता है तो वो डाकू कहते है शेक अब्दुर्कादे जाहिम अलाले से तरे पास कुछ पैसे ने उन्हों ने कहा हाँ है मेरी माने मेरे कपड़ों में सी ली है और वो जगा दिखाते है वो डाकू ने कहा कि अगर ये बच्चा हमें नहीं बताता तो हमें कभी ये अश्रफया नहीं मिलती है वो इतने खुश हुए इस बच्चे के इमानदारी से और पूछा कि तुम ने हमें सच क्यूं कहा तो उसने कहा कि मेरी माने मुझे सिकाया है कि कभी जूट नहीं बोलना चाहे मेरी जान जाए वो डाकू इतने खुश हुए कि उन्हों ने दागा दाना छोड़ दिया ऐसे कई मिसाल मिलती है तब तारिक पढ़ते हैं मिसाल मिलती है तारिक पढ़ने के बाद इमाम शाफी रहमतलाले की वालदा वो यमनी थी और उनके वालिद कुरेश थे और बच्पन में ही उनके वालिद का इंतिकाल हो जाता है तो उनकी वालदा जिद्दो जैद करती है और इमाम शाफी रहमतलाले की परवरिश करती है और उनकी खौईश थी कि मेरा बेटा उल्मा के दर्मियान अपना बच्पन गुजारे इसी लिए सारा इंतिदाम करती है और इमाम शाफी रहमतलाले को मक्का भेचती है उल्मा के दर्मियान जीने के लिए तो बच्पन से इमाम शाफी रहमतलाले उल्मा के दर्मियान उनकी परवरिश होती है और अल्ला सुभाना वोटाला ऐसे एक इमाम को खड़ा करते है इमाम शाफे रहमत अल्याले कुर्मानी थी प्लानिंग थी उनकी वालदा की मस्तक्बिल सोचा उनके वालदा ने मैं और एक मिसाद दो नगा इमाम बुखारी की रहमत अल्याले इमाम बुखारी की वालदा का बड़ा हाथ है इमाम बुखारी के परव göreश करने के ले हमत wedding इमाम बुखार हमत अल्याव की यादाश बहुत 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 पुक्ता थी लेकिन असोस की बात है कि बच्यपन में रही अपनी आग की रोशनी खुदेते हैं उसके बाद, इमाम भुखारिमत अलाई की वालदा, रोज लगातार अपने रब, अपने खालिक, अल्ला सुभानाओ ताला से दूआ करती है, कि मेरी बेटी की रोशनी लोटा दे, उसके बाद, के अर्सों बाद, अल्ला सुभानाओ ताला, उनकी वालदा की दूआ सुनते, और उनकी वालदा के खौब में आते है, हदर्द अब्राइम अल्यश्लाम, और हदर्द अब्राइम अल्यश्लाम फर्माते, के तेरे बेटे की रोशनी लोटा दी गई, और सुभा को, इमाम भुखारिमत अलाई, वो फिर से देख सकते हैं, तो ये मिसाल है, वालदा की किस फारिफ सरीके से उन्हों ने अपने बच्चों की परवरुश की, मैं और एक मिसाल दूँगा, दो लोग थे, जो आपस में बहुत मौम्बद करते थे, ते फारुक और सॉलिया, आपस में मौम्बद करते थे, उन्हों ने शादी की, शादी के तीन मैने बाद, जिहाद का का अलान होता है और फारू को जाते है जियात पर जियात के जाने से पहले वो अपनी एहलिया अपनी बीवी सोलिया को 30,000 दिनार देते हैं 30,000 दिनार एक यूक्य के आद्मी ने कैलकुलिट किया और और कहा कि वो होते 2 million pound 2 million pound 2 million pound को मैं तब्दिल करूँगा रुपिय में हो जाता है 15 कुर रुपिय वो देते है 30,000 जिनार 2 million pound 15 कुर रुपिय अपने एलिया को और कहते हैं कि इसे महФُوظ रखो इसे खर्च मत करो मैं जियात के लिए जा रहा हूँ और फिर वो जियात के लिए जाते हैं और कहते हैं कि इन्शालला मैं तीन मेने में वापिस लोटूँगा उनके जाने के चंद मेने बाद उनकी एहलिया सॉलिया को एक बेटा पेदा होता है एक साल गुज़रने के बाद उनके शोहर वापिस ने आते दो साल गुज़रने के बाद वापिस ने आते धाई साल बाद एक शक्स आके कहता है सॉलिया से कि मैंने तुम्हारे शोहर फारुक को देखा कि वो गिर गए और वो गहल हो गए फिर चंद साल गुज़रते हैं फिर भी फारुक वापिस ने आते तो उसकी एहलिया समझती है कि मेरे शोहर का इंतिकाल हो गया लेकिन तीस साल बाद फारुक वापस मदीना लोटते हैं और उनकी खौशती कि मैं मेरी एहलिया से मिलू लेकिन वो बहुत परेदगार थे मदीना में आने के साथ सबसे पहले जाते मस्जिद में नमास पढ़ने के लिए नमास पढ़ने के बाद वो देखते है कि कल्ब उल्मा आपस में इल्म के बारे में गुफ्तुगू कर रहे हैं और उनमें थे एक नवजवान तक्रीबं तीस साल का नवजवान जिसका नाम था शेक अब्रह्मान वो सबसे बहतरी आलिम था वो से काफे मतासर होते फिर वो जाते है अपने घर की तरफ जब घर में दाखिल होते है तो अपने बीवी सौलिया से मिलते है वो दोनों खुशी के मारे रो पड़ते है उसके बाद फारुख पुशता है कि मेरे तीस अजार दिनार तो महफूज है ना आपने उसे खर्च नहीं किये तो उसकी एहलिया पुशती है आप घर आने के पहले मस्जिद गए थे तो हम बिल्कुर थे मैं मस्जिद गया था वहां आपने उल्मा को दिखा हां में दिखा कैसे है भूछ अच्छे मैं खुशी की बाद है कि इस शहर में ऐसे उल्मा है तो उसकी एहलिया उसे पुशती है सबसे बहतरी इन आलिम आपको कोन लगे तो फारुख कहते सबसे बहतरी इन आलिम थे शेक अब्दुरह्मान तो उसके एलिया पुछती है कि अगर अल्ला आपको शेक अब्दुरह्मान जैसा इल्म दे तो आप कितना ख्रचा कर सकते इस इल्म के लिए तो फारुग केहता है ये सारे तीस अजाज दिनार मैं खर्च कर सकता हूँ ऐसा इल्म हासुर करने के लिए फिर उसकी बीवी पुछती है कि अगर आपका बेटा हो उसे ऐसा आलम बनाने के लिए आप कितना खर्च करेंगे तो फारुक कहते हैं मैं तीस हजार दिनार से ज्यादा खर्चा कर सकता हूँ पंदरा क्रोर रुप्ये से ज्यादा खर्चा कर सकता हूँ अपने बेटे को शेख अब्दुर्यमान बनाने के लिए तो उसके ऐलिया कहती है आपके जाने के बाद मुझे एक बेटा पैदा हुआ और ये शेख अब्दुर्यमान आपका बेटा है और आपके तीस हजार दिनार मैंने खर्च किये इसको आलिम बनाने के लिए आप सोच सकते उस वक्त बेटे को आलिम बनाने के लिए वालदा खर्चा करती है तीस हजार दिनार टू मिलियन पाउंज पंदरा क्रोर रुप्ये आज कुण सा मुसल्मान अपने बेटे को आलिम बनाने के लिए पंदरा क्रोर रुप्या खर्चा करने को तयार है हाँ डॉक्टर बनाने के लिए नो प्रॉब्लिम डॉनेशन देंगे रिश्वत देंगे दस लाग, पंदरा लाग, भीस लाग, पचास लाग, एक क्रोर डॉक्टर अमेरिका भीचने के लिए मेरा बेटा अमेरिका में पढ़ रहा है दो क्रोर खर्चा करेंगे, तीन क्रोर खर्चा करेंगे क्यों? बेटा अमेरिका में पढ़ रहा है स्टेटिस मैं यह जानना चाहता हूँ कि कितने मुसल्मान अपने बेटे को आलिम बनाने के लिए पंद्रा खोड़ कर चाकरें गिंथी कर आपको मिलेंगे ऊंग्लियों पे है अल्हम्द्लियल्द आज भी हमारे मूच्रे मेंचे मुसल्मान हैं लिकिन बहुत कम उग्लियों पेगिन सक्ते बहुत कम लिकिन है आलhmद्लिद आनों मान किद्धा परवरिष की ती उन्हानु जड़ी हरामदी कमाई एक वी चीज नी उन्हा तक पहुंचन दिती तो उन्हानु मक्का पे जय एक आलम बनांदे लिए जा ताक युन्हाने बक्करी भी चीज लोक्य 45p अन्हानम उन्हान चाहता रहा मधि एक परवरीष के चीज ती ऊचीज डिएुद्धा। बड़ी कमाल दी गाले है बढ़ी कमाल दी गाले है खोर भी नहीं है बहुत सारेया गला दसे याने जेहिए जी तुन्स उन्हों सिखना चाहिए ज़ी आ है कि इमांदारी साथी जिंदगी चे किन्नी जरूरी है बाइव इंट्रस्टिंग विडियो हुँंदी इसी पेहला मिए कक्षब्स करने हो आधी चेक्ण आदे चेणल बहुत होगे लिदीओं अपने फ्रेंटस अइसे चेयर करे से विडियो जये फ्रेंडेओं अपने फैमिली सहे करेयो वीडियो ज़ेत अ करना है कि जैदी होर भी वीडियो बेखना पसांद कर दे हो लिंक जरूर पे जा करो तांकि ऐसी ओन देटिर एक्षिन वीडियो लेके आईए ते लो भी दोस्तों आज लिए इन्ना जी फेर मिलां को और नहीं वीडिया नहीं आला सासी करें